हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी रिजल्ट अड़ा, दोस्तो इस वीडियो में बात करेंगे नई जॉब की जो उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारे निकाली गई है, यूपी पीसी द्वारा, जिसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी और आप इसका एप्लिकेशन फॉर्म कैसे भर सकते हैं, इसके बारे में बताया जाएगा, साथ ही इसके सिलेबस के पीडियेप को आप जॉब्सुरू.com से डाउनलोड कर लें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्सन में दिया गया है, और कमेंड में पिन किया गया इसमें आपको पर्सनल कोच मिलेगा, मेंस के question answer की practice करवाई जाएगी, साथ ही study planner दिया जाएगा, और experts का guideline मिलेगा, अगर आप subscription लेना चाहते हैं, तो मैंने इसका लिंक इस वीडियो के description में दे दिया और comment में पिन कर दिया है, आप उस link पर click करें, उस link पर click करने के बाद आप यहाँ पर आजाएंगे, यहाँ पर आप iconics लेक करें, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर price लिखा हुआ है, यहाँ पर पेमेंट करने से पहले SR Adda coupon code यूज करें, जिससे आपको 10% का extra discount मिलेगा, अभी आप देख सकते हैं, 5792 रुपे पर मंत में आप एक साल का subscription ले सकते हैं, जैसे ही SR Adda coupon code यूज करेंगे, आपको 10% का extra discount मिलेगा, यहाँ पर लगबख 7,000 तक का आपको discount मिलेगा, तो पेमेंट करने से पहले SR Adda coupon code यूज करें, सबसे पहले बात करेंगे post name की, तो इसमें दो group की post है, group A और group B, सबसे पहले बात करते हैं, group A की, तो इ पोस्ट ग्रेजट पास होना चाहिए एग्रोणॉमी में उसके साथ ही candidate को agriculture में ग्रेजट होना चाहिए और senior technical assistant group एग्रोटनी ब्रांच की बात करें तो इसमें candidate को पोस्ट ग्रेजट पास होना चाहिए एग्रोबाटनी में या फिर plant reproduction with science of origin या फिर postgraduate degree पास होना चाहिए बोटनी में with especially in genetics या फिर plant reproduction उसके साथ ही candidate को agriculture में ग्रेजट होना चाहिए अब बात करते हैं senior technical assistant ग्रूप एप्लांट प्रोटेक्शन की तो इसमें candidate को पोस्ट ग्रेजट पास होना चाहिए एंटेमोलोजी या फिर plant pathology या फिर candidate को msc पास होना चाहिए plant science में with specialization in entomology या फिर plant technology अगली पोस्ट जो senior assistant group ए development branch की है इसके लिए candidate को पोस्ट ग्रेजट पास होना चाहिए या फिर candidate को agriculture में graduate होना चाहिए अब बात करते हैं age limit की तो candidate की age जो है 21 साल से 40 साल के बीच में होनी चाहिए age आपकी 1 July 2020 से calculate की जाएगी अब बात करते हैं important date की तो form बने की date जो है 29 December 2020 से start हो रही है form बने की last date जो है 29 January 2021 है आप इससे पहले form को जरूर फिल कर दें अगर application fees की बात करें तो unreserved EWS और other backward class यानि की OBC की fees जो है 100 रुपे examination fees होगी online processing fees 25 रुपे होगी वहीं पर SCST और ex-serviceman की fees जो है total 65 रुपे है जिसमें 40 रुपे examination fees हो 25 रुपे online processing fees होगी वहीं पर handicapped की 25 रुपे application fees है और अगर इसके syllabus के बारे में जानना चाहते हैं तो इस PDF को download कर लें जिसका link इस video के description में दिया गया और comment में पिन किया गया है और इससे related अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं और ये video कैसा लगा मुझे comment section में जरूर बताए ये video देखने के लिए और मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद